हेलो स्टूडेंट्स वेलकम टू आरजी स्टूडियो माइनेम इज राहूल आइम टीचर इस वीडियो में आपको योगा साइंस के संबंधित 30 इंपॉर्टेंट कोसंस की जानकारी देने जा रहा हूं और यह सबी जो कोसंस है यह पिछले योगा इंट्रेंस अक्जाम में आचुके हैं विबिन उनिवर्षीटी और इंस्टिटूट जैसे की इन्टेंट्टर इस ईूटी पीजी और अदर उनिवर्षीटी के लिए जो इंट्रेंस अक्जाम होते ह workflows के लिए जैसे की अंदर्ग्राइबर्भजु लिए जनक्राइब फॉर् पीजे डिप्लोमा जो की मुराजी दिसाइन नेशनल इस्टूडियो पे होगा न्यू डेली और अधर यूनिवर्सिटीज के लिए जो होते हैं और नेट नादी के लिए और योगा सर्टिपिकरिशन के लिए जो एक्जाम्स होते हैं वाइसे भी लेवल बन, लेवल टू, लेवल थरी उनसा अभी के लिए वीडियो बहुता दी यूसपुल है और जो कनिदेट्स वेबिन न योगा इंटरेस एक्जाम्स और योगा सर्टिपिकरिशन एक्जाम्स के लिए प्रिप्रेशन कर रहे हैं और इसके लिए ऑनलाइन य मिलते रहें और विबिन जॉप्स और एड्मिसंस के लिए जो डेपडेट्स आते हैं उसकी जनकारी मिलती रहें वीडियो को लाइक सेर और कमेंट योरू कीजेगा तो यहाँ पे जो फर्स्स कोसर ने पहली कोशन है Which of the following is your balancing yoga poster इनमे से कौन सा एक balancing yoga poster है options से A. चक्राशना, B. सल्भाशना, C. व्रकशासना, D. मत्सेंद्राशना तो इसका जो correct answer है यह है व्रकशाईचांषना व्रकशाईचा इस यो बेलेंसंग yoga poster ब्रकशाईचांषना होता है एक balancing yoga poster होता है जो अन्विलिंग है किसी भी चीज को समझने की जो इच्छा ना होना सुनने की फॉलो और प्रेक्टिस करने की इच्छा ना होना द्यू टू मेंटल लिथार्जी मांसिक सुस्ती की कारण इच्छा ना है उसको क्या कहा जाता है evolution a avrti b styana c unvastive d lse correct answer is styana so unwilling to understand listen follow or practice anything due to the mental lethargy is known as correct answer is sthyana next question is third the response of the human body to the demanding situation is the response to of the human body, human body का जो response होता है demanding situation के लिए उसको क्या बोलते है option A fighting, option B running, option C stress, option D duty, correct answer option C stress, the response of the human body to the demanding situation is जो response होता है human body का demanding situation के लिए उसको बोलते है stress, next question है four, a yoga teacher should begin the yoga session with yoga teacher को yoga session किसके साथ सुरू करना चाहिए option A satkarva, option B pranayama, option C prayer, option D dhyana, correct answer option C prayer, a yoga teacher should begin the yoga session with yoga teacher को yoga session prayer के साथ start करना चाहिए next question है yoga in the bhagwat gita is defined as जो yoga है वो bhagwat gita में किस प्रकार से defined किया गया है किस प्रकार से उसका abundance किया गया है, option A सथेरा, सुखम, आसनम, option B योगचिता, ब्रती, निरोधा, option C टेटो, डेविन्दा, भीगते, option D योगा, करमासू, कॉसलम तो योगा, इंदा भगवध गीता इस इडिफाइंड है, भगवध गीता में जो योगा को 다िफाइंड किया गया है, वो योगा करमासू कॉसलम आप्शन डी इस का करेक्ट अंसर है योगा कर्मासु कॉसलम, तो योगा इंदा भगवजीता, भगवजीता में जो योगा को डिफटाइड किया गया है, वो योगा कर्मासु कॉसलम के रूप में किया गया है, और कोशने 6, which of the flowing is साथ्विक इसमें से कौन साथ्विक है और पुरुस महत नन अब दीज, भोथ अब दीज, तो correct answer और ओप्शन भी महत महत is साथ्विक जो महत होता है यह साथ्विक होता है नेस्ट कोशने, container of the other कोशाज इस, जो container होता है अधर कोशाज का उसको क्या बोलते हैं, option A, अनमया, B, प्रणामया, C, मनोमया, D, विजनमया, correct answer A, अनमया, container of the other कोशाज, जो container होता है, अधर कोशाज का उसको बोला जाता है, अनमया, next question A, कर्मेंद्रियाज, related to the fire element R, कर्मेंद्रियाज, जो related होती है, fire element के साथ, उनको क्या बोलते हैं, option A, genitals, option B, legs, option C, ears, option D, hands, correct answer, option B, legs, कर्मेंद्रियाज, related to the fire element, कर्मेंद्रियाज, जो related होती है, fire element के साथ, उसको बोलते हैं, legs, next question है, चक्राज और नाडी, जो components of which course, चक्रा और नाडी, जो components होते हैं, भाग होते हैं, किस कोश के, option है, प्रणामया, विजनमया, अन्नामया, मनोमया, करेक्ट अंसर है, प्रणामया, चक्राज और नाडी, जो components होते हैं, भाग हैं, वो प्रणामया कोश के हैं, next question है, प्रमाना व्रति में क्या इंक्लूड होता है, option A, प्रत्यच, option B, आगम, option C, करेक्ट परसेप्शन, option D, all of the above, करेक्ट अंसर है, all the above, प्रमाना व्रति में, जो इंक्लूड होता है, वो होता है, प्रत्यच्च, प्रत्यच्च, आगम, करेक्ट परसेप्शन, ये सभी, प्रमाना व्रति में सामिल होता है, next question है, सूख्स्म व्यामा, आर दा, प्रैक्टिसेज टू, सूख्स्म जो प्रैक्टिसेज होती है, वो किसले होती है, option A, कूल डाउन दा बोडी, option B, टाइटन दा जोइंट्स आप दा बोडी, option C, वार्म अब दा बोडी, option D, इंक्रीज दा फ्लेक्सिबिलिटी, करेक्ट अंसर है, option C, वार्म अब दा बोडी, सूख्सम व्यामा, आर दा प्रै इस, जो best technique होती है, best technique mental disturbance को गंट्रोल करने के लिए क्या है, ओψयने meditation, option B, प्रेयर, ओप्शन C, योगा, निंदरा, ऑप्शन D, आल दा अबव़, एक रेक्ट अंसर है, all दा एकव़, दा बाव धा लागब, the best technique to control mental always हैं वह मेंडिटेशन प्रेयार और योगा निंद्रा नेशकोंसने अकॉरडिंग्टू ऑफ्सक्रेयों पह्ते यह योग एज की जरुडेश कोने के नुशार जो पॉर्स लिम होता है हथ्योगा क्या है Option A आसानाज, Option B प्रणयामा, Option C मुद्राज, Option D सुधी क्रियाज Correct answer है Option D सुधी क्रियाज According to gerund, gerund के अनुसाद the first limb of the हत्य योग, हत्य योग का जो पहला limb है वो है सुधी क्रियाज Next question है Which of these is not one of the main four वेदाज इन में से कौन सा एक main four वेदाज नहीं है Option A सामवेद, Option B अथरवेद, Option C रिगवेद, Option D आयरवेद Correct answer है Option D आयरवेद आयरवेद is not one of the main four वेदाज, आयरवेद जो है वो Main four वेदाज नहीं है, सामवेद, अर्थवेद, रिगवेद, यह सभी main four वेदाज में included है Next question है Axial skeleton system in human body contains dash bones Axial skeleton system जो human body में होता है उसमें कित्ती bones होती है Option A 126, Option B 106, Option C 80, Option D 90 Correct answer है 80 Axial skeleton system in human body Axial skeleton system जो human body में होता है उसमें 80 bones होती है Next question है Which of the following is a part of antarang yoga practice Which of the following इन में से कौन सा एक पार्ट है अंतरang yoga practice का Option A मुद्राज, Option B ध्याना, Option C किरिया, Option D आसना, correct answer है Option B ध्याना ध्याना is a part of antarang yoga practice, ध्याना जो है एक antarang yoga practice का भाग है Next question है Which prana helps in urination, कौन सा प्राणा help करता है यूरिनेशन में Option A उदना, Option B अपना, Option C व्याना, Option D सामना, correct answer option B अपना अपना प्राणा helps in urination, अपना प्राणा जो है वो help करता है यूरिनेशन में Next question है Which of the following is an anti-gravitational आसना, इन में से कौन सा एक anti-gravitational आसन है Option A सीर्शासना, Option B मयूरासना, Option C चकरासना, Option D उगरासना, correct answer है Option A सीर्शासना, सीर्शासना is an anti-gravitational आसन, सीर्शासन जो है एक anti-gravitational आसन है Next question है Peripheral nervous system in human body includes, Peripheral nervous system जो human body में होता है उसमें क्या क्या सामिल है Option A Somatic nervous system, Option B, Autonomic nervous system, Option C, Antaric nervous system, Option D, all the above, correct answer है All the above, Peripheral nervous system in human body includes, Peripheral nervous system जो human body में होता है इसमें Somatic nervous system, Autonomic nervous system, Antaric nervous system में सभी included होता है Next question है, विच ग्यानेंद्रिया, Organ of Science is related to air element कौन सी ग्यानेंद्रिया, Organ of Science related है air element के साथ Option A, Skin, Option B, Ears, Option C, Eyes, Option D, Nose, correct answer है Option A, Skin, Skin, ग्यानेंद्रिया, Organ of Science is related to air element Air element के साथ, जो ग्यानेंद्रिया, Organ of Science related है, वो इसके नहीं Next question है, विच अप्धा फॉल्विंग ऐलिमेंट कॉर्सपोंस तो दा साइन्स ओर्गन नोज Which of the following element, इनमेंसे कौनसा element कॉर्सपोंस करता है, सैंस ओर्गन नोज को Options है, A, Earth, B, Water, C, Air, D, Ether, Correct answer है, Option A, Earth Earth element कॉर्सपोंस तो दा सैंस ओर्गन नोज Next question है, विच अप्धा फॉल्विंग मैच इस करेक्ट, इनमेंसे कौनसा मैच करेक्ट है Option A, तमस, दल्नेस, Option B, राजस, वंडरिंग, Option C, सत्व, प्योरिटी, Option D, All of the एबो, करेक्ट आंसर है, All the एबो, Which of the following मैच is करेक्ट, इनमेंसे जो मैच करेक्ट है, ये सभी मैच करेक्ट है, तमस का जो सही मैच है, ये डल्नेस के साथ है, राजस का सही मैच, वंडरिंग के साथ है, सत्व का सही मैच, प्रियोरिटी के साथ है नेस्ट कोशन है, Which of the following प्राण, प्राण is related to मोलधारा चक्र, इनमेंसे कौन सा प्राण related है, सम्बंधित है, मोलधारा चक्र से, ओप्शन A, ओदना, ओप्शन B, प्राणा, ओप्शन C, सम्बना, ओप्शन D, अपना, करेक्ट आंसर है, ओप्शन D, अपना, अपना प्राण एज, related to मोलधारा चक्र, अपना प्राणा जो है, मोलधारा चक्र से, related है, नेस्ट कोशन है, व्याना वायू, helps in, व्याना वायू, किसमें help करता है, ओप्शन A, reproduction, ओप्शन B, sleeping, ओप्शन D, C, elimination, ओप्शन D, circulation, करेक्ट आंसर है, ओप्शन D, circulation, व्याना वायू, helps in, व्यान क्राजनता संप्राजनता संप्रायनता प्हновत प्रेंड़ है संप्राजनता है क्यों इस होता है वो समप्राजनता समधी है नेस्ट कोशन है टू डेडिकेट एंड सरेंडर एज डेडिकेट करना डेडिकेट एंड सरेंडर डेडिकेट और सरेंडर कौन सा योग है ऑप्शन है स्वाध्याय यम अभयास इस्वर प्रानिधाना तू डेडिकेट एंड सरेंडर डेडिकेट ए इस्वर प्राणी धना का मींस है, to dedicate and surrender, next question है, the bear the pains and hardship without complaining is, जो bear करना, pains और hardship को without complaining, बिना complaint के वो क्या है, option A, स्वाध्या है, option B, दम, option C, तितिक्चा, option D, मुबक्तवा, correct answer है, option C, तितिक्चा, to bear the pains and hardships without complaining, bear करना, सहना, pains और hardship को बिना complaint के, बिना किसी सिकायत के, वो है तितिक्चा, next question है, which of the following is not a type of अस्थ सिद्धी, इन में से कौन सा एक अस्थ सिद्धी का प्रकार नहीं है, option A, गरिमा, option B, महिमा, option C, अनिमा, option D, प्रग्या, correct answer है, option D, प्रग्या, प्रग्या is not a type of अस्थ सिद्धी, प्रग्या जवाई एक अस्थ सिद्धी का टाइप नहीं है, अस्थ सिद्धी का प्रकार नहीं है, next question है, which of the flowing is a heating प्राणायामा, इन में से कौन सा एक heating प्राणायामा है, option है, उज्जाई, भस्त्रिका, सूर्यभेदी, all of the above, correct answer है, all the above, which of the flowing is a heating प्राणायामा, इन में से कौन सा एक heating प्राणायामा है, तो correct answer है, all the above, उज्जाई, भस्त्रिका, सूर्यभेदी, इस बी heating प्राणायामा है, Next question है, virtuous action is virtuous action है, option a niscam karma, option b akarma, option c krissen karma, option d praxis karma, तो correct answer है, option a niscam karma, virtuous action जो होता है, वो niscam karma, niscam karma, virtuous action होते हैं, तो इस वीडियो में information दी गई है, योगा साइस के समझित महत्पूर्ट, 30 कोश्चंस की, जो की विभिन यो अर इंस्टिटिजीर और इंस्टिट्स की योगा इंटरेंस अग्जाम होते हैं, उन सभी में पहले आ चुके हैं और जो कनिडेट्स विबिन युनिवर्सिटी और इंस्टिटीट्स के योगा इंटरेंस एक्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं देव संसती उनिवर्सिटी हरिद्वार, कॉमन उनिवर्सिटी इंटरेंस एक्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और इसके लिए ऑनलाइन या ओफलाइन कोचिंग जोइन करना चाते हैं इंपर्टन कोचिंग के पीडेफ नोट्स लेना चाते हैं वो 9411-513-974 पर वाट्सप कर सकते हैं और कॉम्टेटर एक्जाम की प्रिप्रेशन के लिए एक वाट्सप ग्रूप बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा चैनल को सब्सक्राइब वसा कर लें ताकि important question के वीडियों मिलते रहे और वेवेंड जॉप्स और एड्मिसंस के लिए जो ड्ना इपडेट्स आते हैं उसकी जानकारी मिलती रहे वीडियो को लाइक सेयर और कमेंट के रूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनेवाद